हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो यार सीयूईटी में Admission सब लोगों के लिए एक दिमाग की बात हो गई है कि यार दिमाग परेशान चल रहा है। क्यों चल रहा है? Admission चाहिए। सीयूईटी हो गया है, अब Admission चालू है, प्रोसेसेस, कट ऑफ्स आ चुकी है, मेरिट लिस्ट आने लग गई है, तो क्या कैसे क्या किया जाए? तो भाई क्या करें अगर हमें हमारे टॉप कॉलेजेस नहीं मिल रहे हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में कौन सा दूसरा कॉलेज है जो अच्छा कॉलेज हो सकता है जिसकी हमें जानकारी नहीं है? तो भैया पूरी जानकारी हम यहाँ दिल्ली से रिलेटेड, DU से रिलेटेड जो प्रमुख प्रमुख कॉलेजेस हैं उनके ओवरव्यू के साथ आपके पास आ रहे हैं, जिनमें अभी हम बात करने वाले हैं deshbandhu college की, जो दिल्ली से एफिलिएटेड कॉलेज है, मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी का, और अच्छी खासी इसकी रैंकिंग आती है। कट ऑफ भी बहुत हाई नहीं है बाकी की यूनिवर्सिटी के जैसा, मतलब बाकी के कॉलेजेस जैसा, लेकिन ठीक है, नॉमिनल है, अच्छा हाई स्कोर इनका कट ऑफ जाता है। तो क्या कैसी फैसिलिटीज है, क्या क्या इनके रिक्रूटमेंट्स रहे हैं, टॉप रिक्रूटर्स क्या है, फैसिलिटीज क्या है, क्या क्या ऑफर करते हैं, कोर्स फीसेस क्या है, सारी चीजों के साथ हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में deshbandhu college के बारे में। आपको क्या करना है, आपको दोस्तों तक भी ये शेयर कर देना है ताकि उन तक ये जानकारी पहुंच जाए, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सीयूईटी की हर जानकारी यहीं इसी चैनल पर मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं deshbandhu college के बारे में। ये बहुत ही प्रोमिनेंट कॉलेज है दिल्ली यूनिवर्सिटी का, याद रखिएगा, ठीक है भैया। Deshbandhu college is an affiliated college of Delhi University, ठीक है। यहां अगर बात करी जाए तो न्यू दिल्ली इंडिया में ये सिचुएटेड है और 2022 के Admission यूजी कोर्सेज में ओपन हो चुके हैं, बिल्कुल हो चुके हैं, ये तो हमें भी पता है। इन सभी लोगों ने जिन्होंने सीयूईटी यूजी का एंट्रेंस एग्जाम दिया है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। वो सारी चीजें आपको पता है, सीएसएस पोर्टल पे आपको सीट एलोकेशन सिस्टम पे क्या है जाके इसमें सीट प्रेफरेंसेस देना है। यहाँ पर फेज टू भी स्टार्ट हो चुका है, साथ ही साथ कुछ दिनों में रिलीज होने वाली है लिस्ट, तो उसके बाद क्या कैसे करना है वो हम सारी चीज़ें अपन पर डिस्कस कर लेंगे। उससे पहले अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं प्रेफरेंसेस सारी चीज़ें तो देख लेते हैं। उन्नीस सौ बावन में, 1952 में स्टैब्लिश्ड किया गया था ये deshbandhu college और पब्लिक यूनिवर्सिटी है। 250 एकड़ में फैला हुआ भव्य कैंपस है यहाँ पे, किसका? deshbandhu college का, और दिल्ली यूनिवर्सिटी से अफिलिएशन इसको प्राप्त है। साथ ही साथ एक्रेडिटेशंस की बात करें तो नैक के द्वारा यहां पर ए ग्रेड का कॉलेज इनको बताया गया है। साथ ही साथ क्लासरूम, लाइब्रेरी फैसिलिटी, लेबोरेटरी हो गया, IT room हो गई, सारी तमाम फैसिलिटीज जो होनी चाहिए एक यूनिवर्सिटी में वो है यहाँ पे है। कोर्सेज की बात करें तो यूजी और पीजी, अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों प्रोग्राम ये करवाते हैं। बहुत सारे न्यू दिल्ली इंडिया इनकी लोकेशन है। स्कॉलरशिप्स क्या क्या प्रोवाइड करते हैं deshbandhu college में, तो भैया Lala Deshbandhu Gupta award for academic excellence, अगर आपने बहुत ही उच्च प्रदर्शन किया है अपने एकेडमिक्स में तो उसके लिए नंबर ऑफ अवार्ड्स की अगर बात करी जाए तो चार अवार्ड्स दिए जाते हैं। कौन कौन से? साइंस स्टूडेंट के लिए, जिसमें सभी साइंस और मैथमेटिक्स के स्टूडेंट है उनको इस कैटेगरी में रखा जाता है। ह्यूमैनिटीज के लिए एक अलग ये अवार्ड दिया जाता है एक्सेलेंट स्टूडेंट्स के लिए जिसने ह्यूमैनिटीज एंड कॉमर्स में अच्छा प्रदर्शन किया है। इसके अलावा टॉपर्स के लिए जो भी यूनिवर्सिटी एग्जाम में टॉप करते हैं उनके लिए फर्स्ट अटेम्प्ट में जो टॉप कर रहे हैं उनके लिए ये दिया जाता है। और एग्रीग्रेड वाले व्यक्ति फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के तीनों के अच्छे एग्रीग्रेड हो तो ये बच्चे यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं इस एक्सेलेंस अवार्ड के लिए या Scholarship के लिए जो लाला देशबंधु गुप्ता अवार्ड के रूप में दी जाती है। लाला लाजपत राय गोल्ड मेडल भी यहाँ पर Scholarship दी जाती है। ये किसके लिए है? एनएसएस वर्कर जो होते हैं ना, है ना, नेशनल स्वयंसेवक, है ना, तो भैया उनके लिए जिन्होंने तीन साल कंटिन्यूअसली यहाँ पर अपना काम किया है बहुत अच्छे तरीके से, उनको ये गोल्ड मेडल दिया जाता है। निर्मल ज्ञान प्रकाश गोल्ड मेडल ये भी दिया जाता है। ये सभी ऑलराउंडर्स जो हैं उन सभी में, किसमें, बायोकेमिस्ट्री में सभी बच्चों को, ऑलराउंडर्स को दिया जाता है ये गोल्ड मेडल। और मिसेस गौरी बहन गोल्ड मेडल भी यहाँ पर दिया जाता है, जो फर्स्ट पोजीशन वाले बच्चे को दिया जाता है जिसने केमिस्ट्री ऑनर्स में पहले साल में पहली नंबर पर जो आया हो उसको ये मिसेस गौरी वान क्या है, गोल्ड मेडल दिया जाता है। इसके अलावा सीमा सक्सेना कुल श्रेष्ठ मेमोरियल Scholarship भी प्रोवाइड करी जाती है। किसके लिए? ये फीमेल कैटेगरी के सारे के सारे स्टूडेंट हैं, मतलब जो फीमेल्स हैं, गर्ल्स के लिए। और गर्ल्स में भी टॉपर हो जो गर्ल, और कौन से प्रोग्राम में, बीकॉम ऑनर्स थर्ड ईयर के प्रोग्राम, उसको ये सीमा सक्सेना कुल श्रेष्ठ Scholarship दी जाती है। साथ ही साथ श्रीमती मनोरमा जोशी Scholarship भी यहाँ प्रोवाइड करी जाती है। किसके लिए? पहली पोजीशन पे जो संस्कृत ऑनर्स में पहले ईयर में, फर्स्ट ईयर के प्रोग्राम में जो फर्स्ट नंबर पे आते हैं उनके लिए श्रीमती मनोरमा जोशी Scholarship प्रोवाइड यहाँ की जाती है। सेंट त्रिलोचन दत्त जोशी Scholarship भी है यहाँ पर, सेंट नहीं है वो शाह है, है ना, श्री त्रिलोचन दत्त जोशी Scholarship ये पहली पोजीशन पे संस्कृत ऑनर्स में सेकंड ईयर के बच्चे को दिया जाने वाला Scholarship होता है। इसके अलावा अंजन दत्त मेमोरियल प्राइज भी यहाँ पर दिया जाता है। किसके लिए? फर्स्ट पोजीशन पे संस्कृत ऑनर्स थर्ड ईयर के बच्चे के लिए। यानी कि अगर एक बच्चा first year, second year, third year तीनों में संस्कृत ऑनर्स के प्रोग्राम में फर्स्ट आता है तो उनको ये तीन आपको Scholarship मिल सकती है हर ईयर। साथ ही साथ यहाँ पर अवतार कृष्णधर Scholarship भी है, जो भी आप पहली पोजीशन बीएससी अगर कर रहे हैं लाइफ साइंस में आपने, तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के एग्रीगेशन में फर्स्ट पोजीशन जो लाता है उसको ये अवतार कृष्णधर Scholarship दी जाती है।
साथ ही साथ doctor Ruchi Sharma memorial prize भी यहाँ पर Scholarship के रूप में दिया जाता है, जिसमें फर्स्ट पोजीशन बीकॉम ऑनर्स के बच्चे को जिसने तीनों साल में एग्रीगेट फर्स्ट पोजीशन में रहा हो उसको ये प्राइज दिया जाता है। तो इतनी सारी Scholarship यहाँ deshbandhu college में मिलती हैं, तो और क्या ही चाहिए। कोर्सेज एंड Fees की अगर बात कर ली यहाँ कॉलेज में तो बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पर प्रोवाइड करे जाते हैं। अगर बात करी जाए तो दोनों, चाहे वो यूजी कोर्सेज हो अंडर ग्रेजुएशन के या पीजी कोर्सेज हो पोस्ट ग्रेजुएशन के, ये कॉलेज प्रोवाइड करता है, जिसमें बीए, एमएससी, बीकॉम के बहुत जो है बड़े बड़े कोर्सेज इंक्लूड करे जाते हैं। डिपार्टमेंट्स की बात करें तो साइंस डिपार्टमेंट है जिससे बीएससी और एमएससी के कोर्सेज कंडक्ट करवाए जाते हैं। कॉमर्स डिपार्टमेंट है जो बीआ, बीकॉम, एमकॉम के कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं। और ह्यूमैनिटी एंड आर्ट्स का डिपार्टमेंट है जो भाई BA, MA, BA distance learning वाला, साथ ही साथ एमए डिस्टेंस लर्निंग वाले प्रोग्राम कराते हैं। ठीक है ना भाई। इसके अलावा कोर्सेज में बात करें तो बीएससी प्रोग्राम अगर आप deshbandhu college से करना चाहते हैं तो बीएससी के 10 स्पेसिफिकेशन के कोर्सेज हैं यहाँ पर deshbandhu college में, जिसकी Fees की बात करें टोटल सारी उनतीस हजार समथिंग समथिंग, उनतीस नहीं उनतालीस है, thirty nine point two eight के से लेके तिरपन हजार और पाँच सौ छः सौ रुपये के कुछ आसपास तक का ये पूरा तीन साल का प्रोग्राम है। याद रखिए Fees स्ट्रक्चर चेंज होता रहता है, ऊपर नीचे Scholarship और बाकी चीज़ों को लेके अलग अलग कास्ट के लिए अलग अलग यहाँ पर Fees होती हैं, तो इनको प्लीज़ एक बार कंफर्म जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या बताई है, अगर आप बीएससी करना चाह रहे हैं तो सीयूईटी के थ्रू ही यूजी वाला जो एंट्रेंस एग्जाम आपने दिया उसके थ्रू आपको ये कोर्स मिल पाएगा। एमएससी का एक कोर्स यहाँ पे कराया जाता है जिसकी फी अगर बात करें तो दो साल की बाईस हजार यानी लगभग तेईस हजार के आसपास पड़ती है। ग्रेजुएशन में आपके पचास प्रतिशत मार्क्स हों और यहाँ पर DUET की जगह ये CUET है, क्योंकि अब DUET वाला जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस टेस्ट होता था वो बाद में कराएंगे, पहली प्रायोरिटी CUET PG exam वालों को दी जाएगी। ठीक है भाई। इसके अलावा बीए कोर्सेज की बात करें तो बीए की स्पेसिफिकेशन 27 कोर्सेज में यहाँ पर करवाई जा रही है। सत्ताईस कोर्सेज हैं अवेलेबल जिनकी Fees लगभग तीस हजार से अड़तीस हजार के बीच में तीनों सालों का टोटल है। और एक बार चेक फिर भी आपको करना है, इसमें ट्वेल्थ क्लास में मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स हो और CUET UG का एंट्रेंस एग्जाम आपने दिया हो, उसके बेसिस पर आप यहाँ पर ये कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बीकॉम के एक कोर्स की बात करें तो बीकॉम का एक कोर्स यहाँ कराया जाता है, लगभग तीन साल का ये कोर्स है, उनतालीस हजार रुपये के आसपास इसकी फी पड़ती है। CUET UG के एग्जाम के थ्रू आपको यहाँ पर Admission दिया जाएगा। एमए, एमए के पांच स्पेसिफिकेशन, पांच कोर्सेज हैं, ठीक है, जिसमें भैया तेईस हज़ार के आसपास दो साल की Fees है और ग्रेजुएशन में 40 से 60 प्रतिशत मार्क्स हो, साथ ही साथ C U E T, D U E T नहीं, सी यू ई टी पीजी वाला एग्जाम आपने दिया। एम कॉम का एक कोर्स है भाई यहाँ पे जिसमें लगभग तेईस हजार रुपए की दो साल की Fees है और ग्रेजुएशन में 50 प्रतिशत मार्क्स और सी यू ई टी के पीजी वाला एंट्रेंस एग्जाम आपका होना अनिवार्य है। इसके अलावा एडमिशंस की अगर बात करें तो भैया deshbandhu college ने 18 कोर्सेज जो हैं वो टोटल यूजी प्रोग्राम के, कौन कौन सी, language, literature, history, political science, ऐसे कोर्सेज के 18 कोर्स जो है इन स्ट्रीम्स के, इन फील्ड के दिए हुए हैं, प्रोवाइड करे हुए हैं। इन कोर्सेज के लिए जो Admission होगा वो भी आपके सीयूईटी एंट्रेंस टेस्ट के हिसाब से ही होगा और भैया इसके लिए आपने अभी तक आवेदन कर चुका होगा, बिल्कुल पक्की बात है। अब तो लिस्ट भी आने वाली है और यहाँ पर जो Fees बताई थी छः सौ रुपये जनरल कैंडिडेट्स के लिए, साढ़े पाँच सौ रुपये S C S T P W D के कैंडिडेट जो हैं उनको जनरल और ओबीसी कैटेगरी के 600 और बाकी S C S T P W D बच्चों के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये की Fees यहाँ पर लगनी थी। यहाँ पर इस यूजी प्रोग्राम में सीयूईटी स्कोर के बाद ई काउंसलिंग होगी, सारी चीज़ें होगी, वो हमें डिस्कस पता ही है सारी चीज़ें। यहाँ पर ई काउंसलिंग कैसे होगी, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा होगी और यहाँ पर दो राउंड करवाए जाएंगे और उसमें कॉलेज आपके प्रेफर आपको करना है, उसके बाद Fees सबमिट करना है इस कोर्स के माध्यम से। हाँ, अगर कुछ बच्चे जो हैं स्पोर्ट या एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, इसको ई सी ए कहा जाता है, है ना, स्पोर्ट्स कोटा या ई सी ए वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए अलग से क्या है, अलग चीज़ें करवाई। क्या करवाई हैं कि भैया उनने आपको सीयूईटी एंट्रेंस दिया हो, हालांकि इसमें कम परसेंट रखा हुआ है, बाकी जो टेस्ट इनका होगा फिजिकल टेस्ट वगैरह होगा, ईसीए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, ये जो है इसमें कैंडिडेट का परफॉर्मेंस टेस्ट भी होगा उसके बाद, और उन दोनों के माध्यम से यहाँ पर Admission होगा, जिसमें जो आपका परफॉर्मेंस टेस्ट है बच्चे का उसमें पचहत्तर प्रतिशत स्कोर होना चाहिए और पच्चीस प्रतिशत का स्कोर कहाँ से सीयूईटी का स्कोर होगा, इन सबको मिला के हंड्रेड परसेंट, और उसके बेसिस पर यहाँ पर इन फैसिलिटीज़ में चाहे वो स्पोर्ट्स कैंडिडेट हो या ईसीए कैंडिडेट हो, उनको एग्जाम के थ्रू, इन सारी चीज़ों के थ्रू ही Admission दिया जाएगा। कट ऑफ्स की बात करें, लास्ट ईयर्स की कट ऑफ यहाँ पर अगर बीए कोर्स और ऑनर्स का आप कर रहे थे बीकॉम कोर्स, तो भैया फर्स्ट कट ऑफ जो गया था वो 97 परसेंटाइल पे, ठीक है, और बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स के लिए 97। फिर भैया सेकंड कट ऑफ जब आया था तो उसमें भी सेम था 97 बीकॉम ऑनर्स के लिए, यहाँ थोड़ा सा कम हो गया था 96.75। अगेन थर्ड कट ऑफ में यहाँ थोड़ा सा कम हो गया था 96.5, और ये यहाँ पर सीटें ही फुलफिल हो गई थी।
ठीक है। फिर स्पेशल कट ऑफ आया था जिसमें बीकॉम ऑनर्स के लिए भाई आपका 96.5 और ये सेम कट ऑफ 96.75 पे आपका बीए इकोनॉमिक्स क्लोज, खत्म। फिफ्थ कट ऑफ जो आई थी, फोर्थ कट ऑफ में तो कुछ था नहीं, फिर 94.50 ये खत्म, ठीक है, ये खत्म यहाँ था और 94 यहाँ पर क्या है बीए इकोनॉमिक्स के लिए स्पेशल कट ऑफ जो सेकंड आया था उसमें, और स्पेशल ड्राइव कंडक्ट करवाई गई थी, ये खत्म हो गया था बीकॉम कोर्स का, लेकिन बीए इकोनॉमिक्स में 85 परसेंटाइल पे आपको यहाँ Admission मिल गया था स्पेशल वाला। वहीं बीएससी ऑनर्स बायोकेमिस्ट्री के लिए 93% गया था कट ऑफ, है ना, 93। फिर यहाँ क्लोज्ड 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 क्लोज्ड, फिर इस फिफ्थ कट ऑफ जो आया था चला गया था और फिर यहाँ जगह। बीए प्रोग्राम की बात करें, इंग्लिश और इकोनॉमिक्स में 97 कट ऑफ गया था फर्स्ट कट ऑफ में, फिर कम होके 93.5 हो गया था, फिर यहाँ से सारे क्लोज हो गए थे क्योंकि सीटें ही भर गई थी तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी, ठीक है, बीए प्रोग्राम इंग्लिश वाला। फिर भैया बीएससी मैथ्स में ऑनर्स अगर आप कर रहे थे तो 96 कट ऑफ गया था, फिर सेकंड कट ऑफ में यहाँ पे 95 हो गया था, थर्ड में तो जगह ही थी नहीं, फिर भी स्पेशल में 95 ही रहा था, फिर 94.50 हो गया था फोर्थ कट ऑफ में 94, फिर भी स्पेशल ड्राइव में 92.5 और स्पेशल सेकंड कट ऑफ वाली जो आई थी करेक्ट उसमें 87 कट ऑफ चला गया था। तो अगर ये प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे भी थोड़ा कट ऑफ कम होता चला जाता है। रैंकिंग्स की बात कर लें deshbandhu college की, तो भैया deshbandhu college को अलग अलग अवार्ड्स और रैंकिंग दी गई है। स्टार कॉलेज प्रोजेक्ट, ये 2019 में प्रोजेक्ट चल रहा था, बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसने ये अवार्ड इनको दिया था, स्टार कॉलेज, ठीक है, 2019 में। वर्ल्ड इकोनॉमी, एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट अवार्ड जो है वो इनको दिया गया है। साथ ही साथ द कॉलेज लाइब्रेरी ने, कॉलेज की जो लाइब्रेरी अच्छी लाइब्रेरी है, उसने best managed college library award का खिताब जीता था। साथ ही साथ स्टूडेंट जो है deshbandhu college के, उन्होंने inter college Punjabi quiz competition जो है वो भी जीता था। तो भैया यहाँ करिकुलर एक्टिविटीज़ अच्छी हो जाती हैं, सारी चीज़ें हैं। प्लेसमेंट को और देख लेते हैं, बहुत सारे बच्चों को वो समस्या रहती है। तो अगर प्लेसमेंट की बात करी जाए तो यहाँ पर बच्चों के फ्यूचर को देख रेख करने के लिए प्लेसमेंट सेल डेवलप किया गया है और यहाँ पर हाईली एक्सपीरियंस्ड टीचर जो हैं, साथ ही साथ वो टीचर ब्राइट स्टूडेंट को क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं प्लेसमेंट सेल में। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे एफर्ट एफर्ट देने के बाद क्या करवाती है डॉक्टर सुरभि डींगरा जो यहाँ के ऑफिसर हैं, है ना, वो क्या कर रही हैं यहाँ पर ग्रुप रैंकिंग 2021 में इनने अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। कहाँ पहुंचे थे, टीम अंडर द कन्वेंसरशिप के माध्यम से यहाँ पर ये इनका नाम आया था। और यहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटी, चाहे वो इंटर्नशिप की हो, प्रोग्राम की हो, प्लेसमेंट की हो, वो प्रोवाइड करी जाती है। अगर इनकी बात करी जाए तो जैसे गेनपैक्ट ये कंपनी थी, ये इसने financial accounting banking financial service ये इस पोजीशन के लिए हायरिंग करी हुई थी और यहाँ पर एवरेज पैकेज जो गया था वो दो से दो दशमलव सात पाँच एल पी ए का लाख प्रति वर्ष का, है ना, एल पी ए सालाना ये गया था। ऑन एन एवरेज पैकेज था ये गेनपैक्ट का। विप्रो जो आई थी कंपनी यहाँ पे, उन्होंने कस्टमर सर्विस स्पेशलिस्ट के लिए सी एस एस, है ना, इसमें तीन से साढ़े तीन लाख का एवरेज पैकेज यहाँ पर बच्चों को प्राप्त हुआ था। आयनिक आइकॉनिक फैशन, ये आपने आजकल सुना होगा, बहुत ज़्यादा चल रहा है ये फैशन आइकॉनिक आइकॉनिक, है ना, ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स का काम करते हैं। सो फैशन कंसल्टेंट की पोस्ट इन्होंने रिक्रूट करी थी बच्चों को, साढ़े तीन लाख का ऑन एन एवरेज पैकेज यहाँ पर गया हुआ था। अमेजॉन का नाम तो आप सभी ने सुना ही है, अच्छी कंपनी है। एसोसिएट कस्टमर सपोर्ट के लिए यहाँ पर रिक्रूट किए थे, तीन लाख का एवरेज पैकेज था बच्चों का। एडेग्राफ्ट कॉलेज दुनिया, है ना, ये तो भैया आपने नाम सुना ही होगा। इन्होंने सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट की लिए रिक्रूटमेंट किया था, ढाई से साढ़े तीन लाख का एवरेज पैकेज किया था। डेनसेट, डेनसेट कंपनी ने बिजनेस डेवलपमेंट पर्सनल के लिए दो दशमलव चार और इंसेंटिव का प्रोग्राम यहाँ पे रखा था, तो ये बच्चों को ऑन एन एवरेज एलपीए मिला था या पैकेज मिला था पिछले पिछले वर्ष 2021 में। टॉप रिक्रूटर्स की यहाँ पे बात कर लें तो कौन कौन से टॉप रिक्रूटर्स हैं, तो विप्रो हमने दिक्कत देख ही लिया था, गूगल भी आया हुआ है, H D F C group Deloitte का, ठीक है, JP cement, SR, Bajaj capital, TCS, Deloitte, OYO, तो ये इनके फेमस मेन टॉप रिक्रूटर्स रहे हैं जिन्होंने बहुत सारे बच्चों को प्लेस्ड किया है। तो भैया अच्छा प्लेसमेंट है, सारी चीज़ें अच्छी अच्छी कंपनी आती हैं। अब भैया अवार्ड्स और इनके रिकॉग्निशंस की बात कर लेते हैं deshbandhu college की। तो भाई deshbandhu college को अट्ठाईसवीं रैंक मिली थी कॉलेज कैटेगरी में एनआईआरएफ के द्वारा 2022 की रैंकिंग, कहीं से खराब नहीं है भाई, ठीक है। इसके अलावा इंडिया टुडे ने 2021 में छठवीं पोजीशन दी थी प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स में, चवालीसवीं पोजीशन दी थी साइंस में, फिफ्टी फोर्थ पोजीशन थी कॉमर्स में और अट्ठासी नंबर की पोजीशन थी आर्ट्स में। सारी यूनिवर्सिटी में, कॉलेजेस में इनको ये इन कोर्सेज के लिए पोजीशन किसने दी थी, इंडिया टुडे ने दी थी। इसके अलावा अगर बात करें तो टॉप हंड्रेड कॉलेजेस की जो लिस्ट आती है नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क जो एनआईआरएफ है, उसमें इन्होंने क्या किया है भैया, ministry of human resource development government के द्वारा इसको क्या रैंक दी गई है, अट्ठाईसवें नंबर की रैंक दी गई है और नैक के द्वारा बी प्लस प्लस ग्रेड, साथ ही साथ स्केल 2.8 पर इनको ये ग्रेड दिया हुआ है, किसके द्वारा, नैक के द्वारा। तो भाई अच्छा खासा इनका एक्रेडिशन है। डीवीटी स्टार कॉलेज, प्रोजेक्ट जो हमने डिस्कस कर लिया था, जो department of biochemistry, botany, chemistry, physics और जूलॉजी, इनके द्वारा ministry of science and technology के द्वारा इनको दिया गया अवार्ड था डीबीटी स्टार कॉलेज प्रोजेक्ट। इसके अलावा कॉलेज लाइब्रेरी ने भी यहाँ पर अवार्ड जीता था, best manage managed library award, ठीक है। ये थर्टी एट्थ वर्ल्ड मैनेजमेंट कांग्रेस जो ऑर्गेनाइज करी गई थी फेडरेशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी, ठीक है। कॉलेज यहाँ पर sir PM Joseph national award भी प्राप्त कर चुका है, किसके लिए? Sport excellence, best department promoting specific specific sports में ये कॉलेज ने ये खिताब जीता था। तो अच्छे खासे अवार्ड्स भी हैं यहाँ पर प्राप्त कर चुका है ये कॉलेज। अलमनाइज की और बात कर लेते, पुराने कौन कौन से छात्र रहे हैं जिन्होंने इनका नाम ऊंचा किया हुआ है, तो भैया अशोक लवासा साहब, अरे भैया ये तो बहुत ही प्रमुख व्यक्तित्व है, इनका नाम तो आपने सुना होगा, ठीक है। ये फाइनेंस सेक्रेटरी रहे हैं इंडिया के, रहे हैं अभी कुछ समय पहले ही इस पद से आ, ये वो हुए हैं रिटायर। रबीश कुमार का नाम तो आप सभी ने सुना होगा, बहुत ही फेमस जर्नलिस्ट हैं भैया ये, है ना, ये भी यहीं के अलमनाई है। प्रभु चावला, अरे वाह, ये इंडियन जर्नलिस्ट, दोनों जर्नलिस्ट हैं और अच्छे खासे नाम हैं इनके। रघुराम साहब, रघुराम साहब ये टेलीविजन प्रोड्यूसर हैं और गुलशन कुमार का नाम तो आपने सुना ही होगा, है ना। गुलशन कुमार साहब बिजनेसमैन है, साथ ही साथ फिल्म और म्यूजिक प्रोड्यूसर है। म्यूजिक आपने सुना ही होगा गुलशन कुमार का, नहीं सुना? बिल्कुल। तो ये सभी के सभी यहाँ के अलमनाई रहे हैं, बड़े बड़े लोग हैं। फैसिलिटीज़ की और बात कर लेते हैं deshbandhu college में, तो वो प्रमुख प्रमुख जितनी भी फैसिलिटीज़ एक यूनिवर्सिटी में ज़रूरी है वो सभी होंगी यहाँ पे, जैसे कि बैंकिंग की, कैंटीन की, girls common room, parking, photocopier, library, web access centre, placement cell, सारी की सारी चीज़ें हैं तमाम जो यहाँ पर मौजूद है। तो ये पूरी बात हो गई deshbandhu college की, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है और एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आप सभी लोगों के लिए। तो पूरी जानकारी हमने इस पर डिस्कस कर ली। अब कोई भी डाउट बचा हो तो कमेंट कर दीजिएगा ताकि उसको हम रिजॉल्व कर दें, और अगले वीडियो में अगले कॉलेज की पूरी जानकारी के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.